नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो बिना देरी के वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और आपको सारी जानकारी और वीडियो में जो भी क्वेश्चन आंसर हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं, ये नई शिक्षा नीति के आधार पर सारे क्वेश्चन मैंने फिल्टर किए हैं, छाँटे हैं और मैंने सोचा कि ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं और ये कुछ क्वेश्चन जो इसमें आपको मिलेंगे ये पिछले कई सालों में रिपीटेड भी हैं। इस बार नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग इस बार जो एग्जाम का पैटर्न आप सभी को मालूम है, मैं हर वीडियो में बता ही देता हूँ कि आप सभी के जो एग्जाम इस बार होंगे वो सब्जेक्टिव, ठीक है, होंगे, यानी कि आप लोगों का रिटर्न एग्जाम होगा, उत्तर पुस्तिका में आप लोगों का आंसर लिखना होगा क्वेश्चन जो आपको मिलेंगे क्वेश्चन पेपर में, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को पूरा आप लोगों को देखना है क्योंकि इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं जो कि लेटेस्ट हैं, ठीक है, और नई शिक्षा नीति पर आधारित है। ओके, चलिए बढ़ते पहले क्वेश्चन की ओर, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन इस वीडियो में रखा है मैंने, आपको मैं बता दूं कि ये जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में होने वाले हैं वो आप सभी को आ, मैं आपको बता दूं ये सारे क्वेश्चन जो है वो राज राजनीति शास्त्र के होने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में उसी से संबंधित मैंने क्वेश्चन रखे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन इसमें है कि भारत में, ठीक है, उग्रवादी आंदोलन, ठीक है, भारत में उग्रवादी आंदोलन के बारे में आप लोगों का क्या मतलब है या फिर इससे क्या तात्पर्य है, उसी आप लोगों को लिखना है इसका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन आपको एग्जाम में इसी तरह देखने को मिलेंगे, ये लेटेस्ट पैटर्न है इस बार का, ठीक है, एग्जाम का, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, आप लोग ने पढ़ ही लिया, आंसर है इसका है कि भारत में उग्रवादी आंदोलन का प्रारंभ सन 1906 में हुआ और यह 1919 तक चला। भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी के पदार्पण के साथ उग्रवादी आंदोलन का अंत हुआ। क्रांतिकारियों को बम, पिस्तौल, राजनीतिक हत्याओं और राजनीतिक डकैतियों में विश्वास था। इस युग में आंदोलन का नेतृत्व नवयुवकों के हाथ में आ गया। ये नवयुवक क्रांतिकारी थे, लाल, ठीक है, लाल बाल और पाल। तो आप लोग को मैं बता दूं, भारत में उग्रवादी आंदोलन जो प्रारंभ हुआ था सर्वप्रथम उस सन 1906 में हुआ था और 1919 तक ये चला। ओके, भारत भारत में राजनीति में महात्मा गांधी के पदार्पण के साथ उग्रवादी आंदोलन का अंत हुआ। क्रांतिकारियों को, ठीक है, बम, पिस्तौल, राजनीतिक हत्याओं और राजनीतिक डकैतियों में विश्वास था, ठीक है। इसलिए इसका तात्पर्य ये है कि इस युग में जो इसका आंदोलन था वो 1906 से 1919 तक चला, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ओके। और ये नवयुवक, ये याद रखिएगा, ये नवयुवक क्रांतिकारी थे, लाल बाल और पाल, ये याद रखिएगा तीन, ठीक है, लाल बाल और पॉल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नर्मदल से आप क्या समझते हैं? तो आंसर में है कि स्वतंत्रता आंदोलन में दो विचारधाराएँ थी, नरम दल और गरम दल। नरम दल और गरम दल। सन 1905 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में, ठीक है, नरम दल का प्रभाव था। 1907 में उग्रवादियों का प्रभाव आ गया। नरम दल के नेता शांति प्रिय थे, वे अपने अधिकारों की मांग कर रहे थे। उनके मुख्य विचार निम्न है, यानी कि जो भी, ठीक है, जो भी नरम दल के नेता थे, ठीक है, वो शांति भाव के थे, यानी कि शांत भाव प्रकार के थे, ठीक है। वो जो मांग कर रहे थे, ठीक है, उनके जो विचार हैं वो निम्नलिखित हैं, नीचे आप लोग को देखने को मिलेगा। पहला था, ठीक है, पास, ठीक है, पाश्चात्य साभत, ठीक है, सभ्यता के समर्थक थे, ब्रिटिश शासन में आस्था रखते थे, क्रमिक सुधारों में विश्वास, वैधानिकता में विश्वास, अंग्रेजों के न्यायप्रियता में विश्वास, ब्रिटेन के साथ संबंध भारतीय हित में। और नेक्स्ट है सात नंबर, हिंदू मुस्लिम एकता में विश्वास, देश की सेवा, और नेक्स्ट है स्वतंत्रता से ही मानव प्रगति संभव। तो ये विचार जो थे, वो जो विचार थे, ये हमारे उग्र, ठीक है, जो नरम दल के नेता थे उनके थे। तो ये ध्यान रखिएगा, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नरम दल, ठीक है, कि जो विचार, जो, जो विचारधाराएं इसमें यहाँ पर बताई गई हैं वो नरम गरम दो प्रकार के दल थे, ठीक है। स्वतंत्रता आंदोलन की दो विचारधाराएं थी, नरम और गरम दल। तो जो शांत यानी नरम दल के जो थे वो उनके निम्नांकित जो विचार ये आप लोग देख पा ही होंगे, और उनके जो मांग थे वो इनके वाजिब थे, यानी कि ये जो मांग कर रहे थे वो जायज़ था। अगला क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व बताइए। ठीक, तो भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व से आप क्या समझते हैं या महत्व बताइए। तो आंसर में आप लोगों को उत्तर में लिखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन ने भारतीय, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन ने भारतीयों में एक ऐसी अपूर्व, ठीक है, अपूर्व जागृति उत्पन्न कर दी जिससे ब्रिटेन के लिए भारत पर लंबे समय तक शासन कर पाना मुश्किल हो गया। ठीक है, एससी के अनुसार, ठीक है, एससी के अनुसार, एनएक्सी बनर्जी के अनुसार विद्रोह के परिणाम स्वरूप अधिराज्य पुरानी मांग सर्वथा समाप्त हो गई और उसका स्थान पूर्ण स्वतंत्रता की मांग ने ले लिया। इसी आंदोलन ने भारतीय स्वतंत्रता के लिए पृष्ठभूमि तैयार की थी। ठीक है, अगस्त क्रांति अत्याचार एवं दमन के विरुद्ध भारतीय जनता का विद्रोह था। यह क्रांति जनता में उत्पन्न नवीन उत्साह तथा गरिमा की सूचक थी। इसी आंदोलन के कारण अमेरिका तथा ब्रिटेन में जनमत ठीक है, जनमत इतना अधिक भारत के पक्ष में हो गया कि अंग्रेजों को विवश होकर भारत छोड़ना पड़ा। तो कुल मिला के भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व आपने पढ़ ही लिया है कि एस के बनर्जी के अनुसार इस विद्रोह का परिणाम स्वरूप अधिराज्य पुरानी मांग को सर्वथा समाप्त की गई, ठीक है। उसके स्थान पर पूर्णतः स्वतंत्रता की मांग की गई, ठीक है, मांग ले ले लिया, ठीक है। इसी आंदोलन, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन ने पृष्ठभूमि तैयार की। अगस्त क्रांति अत्याचार एवं दमन विरुद्ध भारतीय जनता का विद्रोह था और क्रांतिकारियों को, ठीक है, जो क्रांतिकारियों में जनता उत्पन्न एवं उत्साह की गर्मा की सूचक थी। इसी आंदोलन के कारण अमेरिका तथा ब्रिटेन में जनमत, ठीक है, इतना अधिक भारत के, के पक्ष में हो गया कि अंग्रेजों को विवश होकर छोड़ना पड़ा। यानी कि इसमें सपोर्ट जो था वो अमेरिका और ब्रिटेन का काफ़ी सपोर्ट था, ठीक है, इसमें बताया जा रहा है इतना भारत पक्ष में हो गया और अंग्रेजों को विवश होकर जाना पड़ा। नेक्स्ट इसी में है, लिखा है कि Cripps mission Bharat, Cripps mission Bharat क्यों आया, तो उसकी वजह क्या थी, इसका आप लोगों का आंसर लिखना है। लिखा है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा क्रिप्स मिशन भारत भेजने के निम्न कारण थे जो निम्नांकित हैं, ठीक है। तो पहला जो कारण था, भारत को जापान से खतरा, भारत को जापान से खतरा, ब्रिटेन पर मित्र राष्ट्रों का दबाव, नेक्स्ट है ब्रिटिश जनता भारतीय पक्षधर, और नेक्स्ट है आज़ाद हिंद फौज से खतरा। तो यानी क्रिप्स, ठीक है, मिशन भारत क्यों आया, तो इनकी जो निम्न कारण है यही है, इसलिए आया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मांटेग्यू, ठीक है, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम के बारे में समझाइए या इससे क्या तात्पर्य है, ये लिखना है। आंसर है कि मांटफोर्ड अधिनियम के निर्माण का तत्कालीन कारण मेसोपोटामिया कमीशन की रिपोर्ट थी। प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय, भारतीयों से सहायता पाने के लिए ब्रिटेन ने स्वशासन देने की बात कही थी। इसी के परिणाम स्वरूप भारत, ठीक है, भारत मंत्री लॉर्ड माउंट, ठीक है, मांटेग्यू ने दो ठीक है, मांटेग्यू ने 20 अगस्त सन 1917 को संसद में घोषणा की कि ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना करना। भारत के वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड और भारत मंत्री मंटेग्यू के परस्पर विचार विमर्श के बाद सन 1918 ईस्वी में भारत के संवैधानिक सुधारों के लिए एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई, जिसमें मांटफोर्ड रिपोर्ट, जिसे मांटफोर्ड रिपोर्ट कहते हैं, इसी रिपोर्ट की सिफारिश के आधार पर 1919 में ब्रिटिश संसद ने भारतीय शासन अधिनियम 1919 पारित किया। ठीक है, तो ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और भी हम पढ़ेंगे यहाँ पर। चौरी चौरा कांड आपने पढ़ा ही होगा, तो चौरी चौरा कांड के बारे से, के बारे में आप क्या समझते हैं, इसके बारे में क्या जानते हैं, या फिर ये क्या है, उसी के बारे में लिखना है।
ठीक है, तो चौरी चौरा जो कांड है इसका आंसर आप लोग ध्यान में कई बार पढ़ लीजिएगा, आप नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा। इस पूरे का जो पूरा पीडीएफ है इसका टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को मिल भी जाएगा, तो आप लोग बाद में भी पढ़ते रहिएगा। तीन चार बार पढ़ेंगे, क्योंकि ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं, सब्जेक्टिव हैं। ये दो तीन चार बार आप लोग पढ़ेंगे, समझेंगे, तभी आसानी से समझ में आएंगे, ठीक है। ऐसे एक बार में नहीं आएंगे, मैं फिर से बोल रहा हूँ, हर बोर्डियों में बोलता हूँ, इसमें भी बोल रहा हूँ, ठीक है। तो चौरी चौरा कांड क्या है इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। लिखा कि गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक चलाने का निश्चय किया गया। गांधी जी ने अंग्रेजों को कर न देने के लिए एक आंदोलन चलाने के लिए ब्रिटिश सरकार को एक सप्ताह का समय दिया। समय पूरा होने के पूर्व ही पाँच फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक स्थान पर कांग्रेस द्वारा एक जुलूस निकाला जा रहा था। पुलिस ने जुलूस रोकने का प्रयास किया, जिससे जनता और पुलिस में मुठभेड़ हो गई। पुलिस भागकर थाने में छिप गई। इसके बाद उत्तेजित भीड़ ने थाने को घेर कर थाने को घेर कर उसमें आग लगा दी। इसमें थाने के सभी लोग जलकर राख हो गए। इसके बाद 11 फरवरी 1922 को कांग्रेस कार्य समिति ने आंदोलन के हिंसक को, ठीक है, हिंसक हो जाने के कारण इसे स्थगित करने का निर्णय लिया। तो चौरी चौरा कांड का तात्पर्य कुल मिला के ये है कि ये जो चौरी चौरा कांड है, ठीक है, ये गांधी जी द्वारा सभी को आंदोलन शांतिपूर्वक, ठीक है, चलाने का इन्होंने निर्णय लिया, ठीक है। तो चौरी चौरा कांड में यही सब होता है कि आंदोलन चलाने के लिए ब्रिटिश सरकार को एक सप्ताह, यानी ब्रिटिश की जो सरकार थी उसके एक सप्ताह का समय दिया गया कि आप अपने जो नियम हैं उस पर ही खड़े उतरिए, अदरवाइज हम पूरी तरह जो है आंदोलन कर देंगे, जिसमें काफ़ी यानी कि आप लोगों का भी हानि होगा, हमारा भी हानि होगा। तो कुल मिला के वही हुआ। आगे इसमें लिखा है कि समय पूरा होने के बाद पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को गोरखपुर ज़िले के, ध्यान रखिएगा, जो चौरी चौरा नामक स्थान है वो गोरखपुर ज़िले के चौरा नामक स्थान है, ठीक, गोरखपुर जिला में है, ठीक है। तो वहाँ पर कांग्रेस द्वारा एक जुलूस निकाला गया, जिसमें पुलिस ने, यानी कि जुलूस निकाले जब कांग्रेसों ने, तो पुलिस ने उसको काफ़ी रोका, यानी कि उनको रोकने का प्रयास किया और उन्हें रोका भी, लेकिन उसके लिए वो नाकाम रहे, ठीक है। जनता में और पुलिसों में मुठभेड़ हो गई। उसमें जब देखो जनता तो बहुत होती है और पुलिस कम थे, इसलिए वहाँ पर जो पुलिसकर्मी थे वो सब भाग कर थाने में छिप गए या फिर थाने में चले गए। उसके बाद वही जनताओं ने, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि जिसमें जो लोग वहाँ पर थे उन्होंने थाने में जाके आग लगा दी, ठीक है। तो वहाँ पर जितने भी लोग थे वो जल के राख हो गए। इसके बाद ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को कांग्रेस कार्य समिति ने आंदोलन हिंसक जाने के कारण इसे स्थगित करने का निर्णय लिया। तो कुल मिला के यही तात्पर्य है चौरी चौरा कांड से, ठीक है। और भी इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो चौरी चौरा कांड के बारे में पूरा हिस्ट्री ओपन होकर आ जाएगा, तो उसमें और पढ़ लीजिएगा, जिससे आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पर प्रयास कर रहा हूँ कि आप लोगों को टॉप लेवल के क्वेश्चन प्रोवाइड करूँ। हालांकि मैं बहुत सारे छात्र के क्वेश्चन आ रहे थे कि सर आंसर भी बता दिया करिए, तो मैं उस आंसर भी आप लोगों को दे देता हूँ फिलहाल, लेकिन मैं क्वेश्चन क्वेश्चन बताता हूँ आप सभी को कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन कमेंट की वजह से मुझे आंसर भी बताना पड़ता है, ठीक है।
लिखा है कि पूना समझौता, तो पूना समझौता से आप लोगों का क्या तात्पर्य है? तो इसमें लिखा है कि पूना समझौता क्या आगे पढ़ेंगे और समझ भी समझेंगे भी तो आप लोगों को पूरी तरह जानकारी हो जाएगी। लिखा है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में अंग्रेजों ने एक एक और चाल चली। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था 1909 के अधिनियम में ही कर दिया गया था। उन्होंने हिंदुओं में फूट डालने के उद्देश्य से हरिजनों के लिए अलग निर्वाचन की व्यवस्था की। गांधी जी की इस निर्णय से, ठीक है, गांधी जी के को इस निर्णय से बहुत आघात पहुँचा। उन्होंने आमरण, ठीक है, आमरण अनशन ठीक है, अनशन प्रारंभ कर दिया। अंत में हरिजन नेता भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के माध्यम 1932 में पूना में समझौता हो गया तो पूना समझौता कहलाता है, ठीक है। यानी कि इसमें यह बताया जा रहा है कि कुछ अंग्रेज़ों द्वारा एक चाल चली गई जिसमें उसमें उन्होंने मुसलमानों में और हिंदुओं में फूट डालने का एक काम काम करने का प्रयास किया, ठीक है। तो गांधी जी ने इस जो ये जो ये काम किया, इस निर्णय से बहुत ही उनको ठेस पहुँची या फिर वो इससे आघात हुए, ठीक है। तो उन्होंने आमरण ठीक है, आमरण अनशन प्रारंभ कर दिया, ठीक है। और अंत में जो हर हरिजन जी को आप लोग कहते हैं संविधान की गुरु या संविधान फादर ऑफ संविधान या फिर कॉन्स्टिट्यूशन, तो उस जो भीमराव अंबेडकर जी हैं, ठीक है, और गांधी जी ने इन्होंने मिलकर 1932 में पूना का समझौता किया, जिसे पूना समझौता के नाम से जाना जाता। पूना समझौता के तहत परिवारजनों के लिए संसद विधानमंडलों में स्थान सुरक्षित कर दिए गए हैं इन्हीं के द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा, भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा कि भारत की आज़ादी में कौन कौन से तत्व सहायक रहे हैं। तो भारत की आज़ादी में कौन कौन से साथ जो तत्व सहायक रहे वो निम्नांकित हैं, आप लोग पढ़ लीजिए कि करके। लिखा है कि पहला जो था वह ब्रिटेन के मजदूर दल की सरकार, दूसरा है ब्रिटेन पर, हाँ <clears throat> sorry, ब्रिटेन पर मित्र राज्यों का दबाव, और नेक्स्ट है चुनाव परिणाम कांग्रेस के पक्ष में, सेना द्वारा ब्रिटेन के प्रति विद्रोह, नेक्स्ट है साम्यवाद का खतरा, नेक्स्ट है कैबिनेट मिशन योजना, नेक्स्ट है अंतरिम सरकार का निर्माण, ठीक है, और नेक्स्ट है माउंट माउंटबेटन योजना, ठीक है। तो ये जो मोस्ट हैं, जो ये तत्व हैं जो कि भारत की आज़ादी के मुख्य, ठीक है, सहायक तत्व थे। नेक्स्ट इसी में लिखा है कि भारत विभाजन के क्या कारण थे। तो भारत का जो विभाजन हुआ, बंटवारा हुआ, किस वजह से हुआ, उसके मुख्य कारण ये है। लिखा है कि पहला जो कारण वो जिन्ना की हठधर्मिता थी, दूसरी है कांग्रेस की तुष्टिकरणी नीति, ठीक है, तुष्टिकरण नीति, और नेक्स्ट है कि ब्रिटेन की दोहरी नीति, और नेक्स्ट है सांप्रदायिक दंगे। तो ये रहे भारत में जो विभाजन हुआ है उसके मुख्य कारण, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना क्या है। तो भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना लिखा है इसमें आंसर में कि भारतीय संविधान ठीक है, संविधान की एक प्रस्तावना है, भारतीय संविधान की एक प्रस्तावना है जिसमें कहा गया है कि भारत लोकतंत्र, गणतंत्र, संप्रभु, समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष राज्य है या फिर प्रदेश है। समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्षता को 1976 में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, अर्थात भारत में जनता द्वारा चुनी गई सरकार होगी। राष्ट्रपति एक निश्चित अवधि के लिए होगा। आंतरिक एवं बाह्य मामलों में भारत स्वतंत्र होगा, सभी के साथ समान व्यवहार एवं धार्मिक स्वतंत्रता होगी। तो भारतीय संविधान की जो मुख्य प्रस्तावना थी यही थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का ये क्वेश्चन है, रट लीजिए। क्या आपके एग्जाम में 90% चांसेस है इस क्वेश्चन के आने का, क्योंकि ये जनरली क्वेश्चन है, आपको वैसे भी जानना ये जरूरी है संविधान की प्रस्तावना के बारे में। ठीक है, संविधान की प्रस्तावना में यही सब बताया गया कि भारत में एक लोकतंत्र और गणतंत्र, संप्रदाय, समाजवादी एवं निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष राज्य है। इसमें किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, अर्थात जनता द्वारा जनता द्वारा सरकार तय की जाएगी कौन सी सरकार आएगी, कौन सी बदली जाएगी, यानी सरकार की चुनौती जो होगी वो जनता के द्वारा की जाएगी। राष्ट्रपति की भी एक निश्चित अवधि होगी, उसके बाद वो रिटायरमेंट कर दिया जाएगा या फिर उसकी जगह दूसरा बैठाया जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह के भारतीय संविधान की प्रस्तावना मुख्य है जो आप लोगों को मैंने बता ही दी है। और भी अगर डिटेल में चढ़ते हैं तो नेट पर सर्च कर लीजिए, मिल जाएगा। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा कि भारतीय संविधान में वर्णित नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है। लिखा कि भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। यह भारतीय संविधान की एक अनोखी व्यवस्था है, ठीक है, जिसे आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया है। इसी के द्वारा समाजवाद की नीतियों को लागू किया जा सकता है। ये तत्व राज्य के लिए बाध्यकारी नहीं है, न ही ये न्याय योग्य हैं। फिर भी, ठीक है, फिर भी देश की सामाजिक आर्थिक उन्नति के लिए उनका पालन राज्य के हित में है। नीति निर्देशक तत्व वे निर्देश हैं जिन्हें संविधान ने राज्य को दिया और उससे यह आशा की गई कि वह उस वह किसी बंधन के रूप में नहीं वरन अपने कर्तव्य के रूप में इन पर चलेगा। तो कुल मिला के भारतीय संविधान में वर्णित नीति का सिद्धांत यही है, इसका तात्पर्य। तो ये पूरे के पूरे जो मैंने राजनीतिक से संबंधित यानी Political Science से संबंधित जो टॉप लेवल क्वेश्चन बताए हैं और आंसर बताए हैं, आप लोग पूरी तरह रट लीजिएगा, समझ लीजिएगा। कुल मिला के चार से पाँच नंबर इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे। घुरा घुमा फिरा के कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप समझ जाइएगा, इसी का मतलब है। चौरी चौरा कांड से संबंधित कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा, ये पक्का है, ठीक है। और आप लोगों की प्रस्तावना से संबंधित कोई क्वेश्चन आएगा, संविधान की प्रस्तावना से संबंधित, तो ये दो क्वेश्चन में चांसेस ज़्यादा हैं आने के लिए। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं, कैसी लगी। और भी आप लोग के सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए, कुछ अगर कमियां हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं, हम उसकी सुधार करने की पूरी कोशिश करेंगे। कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।